अध्यक्ष महोदय, पैंडेमिक के बाद बनी परिस्तित्यों के बाद, हम आत्मन निर्भर भारत के विजन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। आत्मन निर्भर भारत अभ्यान, ग्लोबल एकनोमिक के लिए भी एक फोर्स मल्टिप्लायर होगा। और लिडर्शिप को प्रमोट करने के लिए भारत में बड़े स्तर पर प्रयास चल रहे हैं। आज दुनिया की सबसे बड़ी माइक्रो फाइनसिंग स्कीम्स का सबसे जाना लाब भारत की महिलाय ही उठा रही हैं। भारत दुनिया के उन देशों में से एक है जहां महिलाओं को 26 विक्स की पेड मैटनिटी लिव दी जा रही है। भारत में ट्रांसजेंडर्स के अधिकारों को सुरक्षा देने के लिए भी कानूनी सुधार दिये गए हैं। हद्यक्ष महोदाय भारत विश्व से सिखते हुए विश्व को अपने अनुभव बाणते हुए आगे बढ़ना चाहता है। मुझे विश्वास है कि अपने 75 वे वर्ष में सयुक्त राष्ट और सदस्य सभी देश इस महान संस्ता की प्रासंगित्ता बनाए रखने के लिए और प्रतिवद्ध होकर काम करेंगे। सयुक्त राष्ट में संतुलन और सयुक्त राष्ट का ससक्तिकरन विश्व कल्यान के लिए उतना ही अनिवार्य है।